आज हम बात करने वाले हैं टाटा की टॉप सेलिंग सब कॉंपेक्ट SUV कार टाटा नेक्सवान 2022 के बारे में अब यह आप यह टाटा नेक्सवान का काजी रंगा एडिशन देख रहे हैं यह जो पूरी थीम है काजी रंगा नेस्टनल पार्क असम से रिलेटेड है यह जो कलर कॉंपेशन आप देख रहे हैं बिल्कुल उसी से रिलेटेड आपको यह पर दिया गया है और आपको पता होगा चिको काजी रंगा नेस्टनल पार्क है वो सिंगल हॉन राइनो के लिए फेमस है उसकी जलक भी आपको इस टार्टा नेक्सवार में देखने को मिल जाती है तो आज इसी के बार में कम्प्लीट डिटेल में बात करने वाले है एक स्टेर से लेकर इंटियर तक की इंजन, फीचर्स, देन प्राइस के बारे में तो चलि सबसे पहले स्टार करें लें कलर उप्सें से तो टार्टा नेक्सवार में आपको पहले डेटोना ग्रे, कैलगरी वाइट, फॉलिएज ग्रीन, फ्लेम रेड, एटलस ब्लैक ये कलर ऑप्सें देखने को मिल जाते थे तो इसमें आपको XE, XM, XMS, XZ, XZ Plus, XZ Plus S, XZ Plus Optional जैसे यहाँ पर आपको टार्टा नेक्सवार में ओफर की जाते हैं और जो आपको ये काजी रंगा एडिशन है वो XZ Plus वेरेंट में देखने को मिल जाएगा टाटा नेक्सवान में आपको दो साल और 75,000 km की वांटी मिल जाती टाटा की तरफ से अगर की की बात कर लें तो ऐसी कुछ कीमती लॉक, अनलॉक, फॉलो मी, हेड्लैम्स बटन, बूट खुलें बटन और आपको पीछे टाटा की ब्रेंडिंग दी गई है दोनी की आपको स्मार्ट की ओफर की जाती है, बिकाउज इसमें की लेसंटरी आती है अब चलिए बात करते हैं काड़ी के X-Tier से और X-Tier में सबसे पहले बात करते हैं काड़ी के तो यहां पे आपको projector headlamps यहां पे offer किये गए हाई beam के लिए आपको halogen में जाता है dual function आपको DRS में जाते हैं जो कि turn indicator का भी काम करते हैं अगर नीचे की बात करें तो यहां पे आपको halogen fog lamp से यहां पे offer किये हैं उसके surroundings आपको यहां पे glossy black finish दी गई है यह पूरा front profile Tata Nexon का काफी बहतरीन लगती सामने की तरफ से नीचे आपको यहां पे skirt pit दी गई है जो कि gray finish में आपको उपरी यहां पे दी गई है सामने से बात करें तो यहां पको radiator grill दी गई है जो कि trial design आपको उसमें भी देखने को मैं जाती है यहां पे आपको toeing hook का option दिया गया है अगर गाड़ी के ground clearance की बात करें तो 209 mm का आपको इसमें ground clearance offer के जाता है तो आपको off-roading या खराब रास्तों में कोई problem नहीं होने वाली है front looks आप देख सकते हैं काफी muscular से यहां पे offer किये गए और उपर की बात करें तो यहां पे आप देख सकते हैं rain sensing wipers आपको मिलते हैं उपर की रूप देख सकते हैं black alarm में जो की काफी बढ़ी है लग रही देखने में bonnet पे आपको काफी creases दी गई front के बाद आप बात करते हैं काड़ी के side profile की तो यहां पे आपको 16-inch के diamond के टेलाइवेस आफर के गए है टाटा की ब्रेंडिंग के साथ में और जो suspension का travel है इतना कुछ आपको यहां पे दिया गया है and diamond के टेलाइवेस काफी बढ़ी लगते हैं टाटा की ब्रेंडिंग wheel profile की बात कर लें तो 215-60-R16 का आपको पूरा wheel profile यहां पे दिया गया है five spokes diamond के टेलाइवेस काफी बढ़ी लगते हैं देखने में and wheel scooper आप देख सकते हैं cladding भी आपको offer की गई है जिससे की side से जोगाडी काफी sporty लगती देखने में and fender पर आपको जो है राइनो की जो है इस्टीकर दिया गया है जो की काजी रंगा नेसल पार्क को जो है related करता है यह पर आपको डोस पर भी cladding दी गई है और यह पूरा side profile ORBMS की बात कर लें तो ऐसे कुछ आपको electrically adjustable and foldable ORBMS यहां पर दिये गए and glossy blackness ORBMS काफी बढ़िया लग रहे है देखने में and turn indicator की placement भी आपको इसी में देखने को मिल जाती है dimensions की बात कर लें तो 3.9 meter length रखी गई है width की बात कर लें तो 1.8 meter है और height की बात कर लें तो 1.6 meter आपको height मिलती है तो space आपको काफी बढ़िया मिल जाता है Tata Nexon में wheel waste की बात कर लें चो 24.98 mm का wheel waste मिलता है A pillar पूरा black treatment के साथ यहां पर offer किया गया है and doors पर आप देख सेते हैं यहां पर नीचे आपको cladding दी गई है और जो B pillar मिलता है वो भी आपको पूरा black treatment के साथ यहां पर offer किया गया है उपर आपको sunroof, roof raise and sharpie 19 अब चलते हैं और rear profile देखते हैं अब यहां पर rear से देख रहे हैं आगे कि तरह आपको पीछे भी muscular looks मिल जाते हैं और पीछे आपको यहां पर drum brakes offer किया गया है फ्रेंटे में आपको disc brake मिलता है अब बात करते हैं overall rear profile की तो पीछे भी आप देखते हैं इसका जो black और grassland beige कलर का जो combination है काफी बढ़े लग रहे है टॉप से बात करते हो sharpie 19 अ रूफ रेस में जाती है और यहां पर आपको high month stop lamp यहां पर आपको defogger दिया गया है यहां पर आपको wiper यहां पर आपको Tata की branding और उसी के नीचे आपको reverse parking camera की placement दी गई है यहां पर nexon की badging जो कि black color के साथ यहां पर लिखी गई है जो कि काफी बढ़े लग रही देखने में tail lamps की बाद कर ले तो ऐसे कुछ आपको LED tail lamps से आपको offer किये गए और इनका road presence भी आपको काफी बढ़िया मिलता है यहां पर नीचे आपको reflectors दी गए है दो reverse parking sensors आपको मिल जाते है जो skid plate है वो आपको gray finish में आपको मिलती है अगर side से बात करें तो ऐसे कुछ आपको fuel tank दिया गया capacity की बात करें तो 44 लिटर की आपको fuel tank capacity मिल जाती है टाटनेक्स ओर में and side से ऐसे कुछ view अब चलते है rear doors पे और rear sitting comfort देखते है door panel की बात करें तो ऐसे कुछ आपको full black finish में door panel दिया गया कोई dual room color offer नहीं किया जाता है यहां पर आपको प्यानो blackness यहां पर आपको door handles यहां टुटर की placement दी गई है power window के controls नीचे speaker की placement bottle holder door pocket से आपको दी गई है rear cabin की बात करें तो ऐसे कुछ आपको पूरा sitting arrangement दिया गया है दो headless मिल जाते हैं जो कि adjustable हैं बीच में आपको armrest दिया गए जिसमें 2 cup order दिये गए हैं चलिए अंदर बैठते हैं अंदर से सारा legroom headroom सब कुछ sitting comfort देखते हैं अंदर बैठने के बात इतना कुछी space आपको मिल जाता है और उसका sitting comfort है वो काफी बढ़िया लगा मुझे इस segment में यहां पर rear case events आपको दिये गए हैं rear ascenders के लिए यहां पर glossy black finish अगर नीचे की बात कर लें तो नीचे आप देखते हैं थोड़ा सा hump आपको मिलता है और पूरा interior जोकी full black finish में आपको दिया गया है उपर आपको यहां पे grab harness में जाते हैं जोकी foldable है कोटू का आपको दिया गया है दो headrest जोकी adjustable है पीछ आपको पार्सा ट्रे दी गई है अगर booty space की बात कर लें तो इसमें आपको 350 लिटर का booty space offer के जाता है बीच में armrest जिसमें दो cup holder दिये गया है rear seatbelts, rear passengers के लिए front dashboard की बात कर लें तो ऐसा कुछ आपको full black finish में dashboard यहां पे दिये गया है और सामें देख सकते हैं wooden finish आपको मिल जाती है dashboard में जोकी इसके looks को और भी premium मना देती है interior से steering पे आपको सारे contours दिये गया है center में आपको 7 inch का touch infotainment system मिलता है जोकी android auto apple car पे सबको support करता है अब चलते हैं आगे seats पर और सारे features cover करते हैं एक एक करके तो यहां पर आपको keyless entry मिल जाती है request sensor यहां पर दिया गया है and door panel की बात कर लें तो ऐसे कुछ आपको full black finish में door panel आपको मिलता है यहां पर आपको door handles यहां पाउंडो के controls यहां पर black treatment यहां पर आपको tutor की placement दी गई है यहां पर ORVM को adjust करने के fold करने के सारे controls दिये गए नीचे आपको speaker की placement बोटर holder door pockets यहां पर आपको umbrella holder भी मिल जाता है यहां पर आपको lights and front cabin की बात कर लें तो front cabin आप देख सकते हैं ऐसा कुछ आपको front cabin दिया गया है spaces cabin आपको मिल जाता है टाटनेक्स ओल में यह पूरा wooden finish के सार्थ dashboard यहां पर आपको leather एपाउस्टी मिल जाती है अब आपको यहां पर ventilated seats मिलती है यहां से height adjust कर सकते हैं यहां से आपको filled opener नीचे ABC पैडल मैंडवर पैडल यहां से अब आपना bonnet खोल सकते हैं अब चलिए अंदर बैठते हैं अंदर से सारे features cover करते हैं तो अभी आप यह टाटानेक्स ओन काजी रंगा एडिशन का पूरा डैश्वूट इंटेर देख रहे हैं वाड़ी का on कर लेते हैं दिखाते हैं आपको इंस्ट्रूमेंट क्रस्टर तो अब इसकी बैटरी जो मैं पूरी तरह dead हो चुकी है तो अभी मैं आपको इंस्ट्रूमेंट क्रस्टर नहीं दिखाबाँगा, फुल डिजिनल आपको इंस्ट्रूमेंट क्रस्टर मिलता है इसमें, बीच मैं मैं आडी दीगी, जिसमें सारी इंफोर्मेशन आपको मिल जाती है and steering की बात करें तो यहाँ पर आपको decat steering दिया गया है leather apt steering की आपको यहाँ पर मिलता है full बीच में आप देख सकते हैं यहाँ आपको Tata की branding देखने को मिल जाएगी इधर आपको infotainment simulator सारे control यहाँ पर आपको cruise control दिया गया है इस lever के दुरू आप अपनी steering को tilt adjust कर सकते हैं उपर नीचे telescopic का कोई option यहाँ पर नहीं दिया गया है इधर आपको wiper accelerator control और इधर आपको headlamp accelerator control दिये गया है steering के बाद आप बात करते हैं काड़ी के center console की तो यहाँ पर आपको 7-inch का touch infotainment system मिलता है जो कि android auto apple carplay सबको support करता है and four speakers and four twitter का premium sound system आपको मिल जाता है यहाँ पर आपको hazelette का button दिया गया है ACK events, nexon की badging यहाँ पर आपको automatic climate control मिलता है यहाँ पर glossy black niche यहाँ पर आपको express school का button मिलता है fog lamps यहाँ पर lock unlock boot खोलने का button दिया गया है and kaji ringa edition में आप देखते हैं पूरी wooden finish आपको मिलती है interior में and नीचे की बात कर लें तो यहाँ पर आपको USB port, AUX का port and यहाँ पर आपको 12V का charging port दिया गया है and अभी आपको six speed manual transmission को देख रहे हैं automatic का भी option है यहाँ पर आपको driving modes दिया गया है eco, city, sports and ऐसे कुछ आपको अंदर दो cup holder में जाते हैं जो की cover के साथ दिया गया and इसके यह unit काफी premium लगती है यहाँ पर armrest आपको दिया गया जिसके अंदर भी आपको अच्छी खासी space आपको मिल जाती है leather finish के साथ armrest मिलता है यहाँ पर glove box की बात करें तो ऐसे कुछ आपको glove box दिया गया जिसके अंदर space भी आपको काफी बढ़ी है मिलता है अंदर देख सकते हैं mobile holder cup holder सब आपको अंदर दिया गया है and यह पूरा dashboard interior उपर की बात करें तो आप उपर देखते हैं vanity mirror दिया गया है and इधर आपको कोई vanity mirror नहीं मिलता है यहाँ पर आपको auto dimming, IRBM light select control यहाँ पर आपको sunroof मिल जाती है one touch sunroof दी गई है battery dead होनी के वज़े से भी मैं कुछ आपको दिखानी पा रहा हूँ यहाँ पर mic की placement and visibility भी आप देखते हैं काफी बढ़िया मिलती है bumper to bumper car को drive कर सकते हैं अब चली चलते हैं गाड़ी के बाहर बात करते है safety features, engine specs और pricing की तो इसमें आपको ABS with DVD brake assist, powder lock anti-thirt alarm, street well warning crash sensor, electronic stability control hail assist और दो airbags मिल जाते हैं अगर engine specs की बात कर लें तो इसमें आपको 2 engine offer के जाते हैं 1.2 liter ravatron petrol engine and 1.5 liter ravatron diesel engine जिसके आपको power figures जो है इसक्रीन पर सो हो रहे होंगे अगर pricing की बात कर लें तो जो काजी रंगा edition आपको exit plus variant में देखनी को मिल जाता है अगर petrol में आप purchase करते हैं तो 11,78,000 इसका extra price है और on-road लखनो की बात करें तो 13,62,000 का on-road लखनो पर जाता है automatic लेते हैं तो 14,36,000 यह on-road आपको लखनो पर जाती है diesel के price आपको screen पर सो हो रहोंगे तो यह है टाटन इक्सवान अपने segment की safest सब compact SUV car कैसे लेगी आपको comment के जो पर दाएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर दीगा और इस पर से thanks to Puneet Automobile स्तिवारी के लखनो description में आपको सारी content real दीगे अब call करके अपना appointment भूख रहा सकते है तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर दीगा चैनल को subscribe कर दीगा